So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो कैसे आप सभी लोग, I hope सभी बढ़िया होंगे। यार आज मैं आपको जो वैकेंसी का अपडेट बताने वाला हूँ भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये अपडेट है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि यार वीडियो को एक लाइक कर दिया करो, ठीक है। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको आने वाली ऐसी अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आज मैं आपको जो डिटेल बताने वाला हूँ भाई साहब, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये अपडेट है। तो यार jindal steel कंपनी की तरफ से लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकाला गया है। यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से पद यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे और किस-किस पद के लिए कौन से कैंडिडेट के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है। तो बस आपको वीडियो को अंत तक देखना है और साथ ही साथ अगर आपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर के आपने अपनी क्वालिफिकेशन यानी कि आपने अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को नहीं डाला है तो कमेंट करके बता देना कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। यहाँ पर मैं आपको जो अपडेट बताने वाला हूँ jindal steel की तरफ से, यहाँ पे काफ़ी बढ़िया अपडेट निकल कर आ रही है। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ डीटी यानी डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के पद पर वैकेंसी निकली है, ठीक है। यहाँ पे एसोसिएट मैनेजर के पद पर वैकेंसी निकली है और यहाँ पे जो है स्टेट मैनेजर और एंड हाउस मैनेजर के पद पर यहाँ पे वैकेंसी निकली है। इसके लिए अगर आपने आईटीआई कर रखा है तो भी एलिजिबल है, आपने डिप्लोमा कर रखा है यहाँ पे तो भी एलिजिबल है, आपने यहाँ पे ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो सभी डिटेल्स बताऊंगा मैं यहाँ पे, सभी जानकारी बताऊंगा। यहाँ पे काफ़ी बढ़िया CTC देखने को मिलेगा, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे 12 लाख पर एनम तक आपको देखने को मिलेगा। इसके लिए Fresher कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। और कोई भी मैं आपको बता दूं एग्जाम वगैरह आपका नहीं होने वाला है, किस बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा ये जानकारी मैं आपको आगे यहाँ पे जो है वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ और यहाँ पे आपको ये भी बताऊंगा कि कौन-कौन से कैंडिडेट के लिए कौन सी पोजीशन के लिए अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो सभी जानकारी अगर आप जानना चाहते हैं तो बस वीडियो को अंत तक देखते रहना। और जिन्होंने अभी तक अपनी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर के आपने अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को अभी तक मेंशन नहीं किया भाई, तो ज़रूर से कर देना ताकि हमें वहाँ पे पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, ठीक है। तो कमेंट करके ज़रूर से बता देना। यहाँ पे मैं आपको जो वैकेंसी का अपडेट बताने वाला हूँ, जिंदल ग्रुप की तरफ से यहाँ पे जो वैकेंसी है वो आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पे डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के पद पर वैकेंसी देखने को मिलेगी, ठीक है। एसोसिएट मैनेजर के पद पर वैकेंसी देखने को मिलेगी। और जहाँ पे जो आपको सैलरी देखने को मिलेगी भाई, बहुत ही अब बढ़िया जो सैलरी है वो देखने को मिलेगी। यहाँ पे लगभग मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे बत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पे सैलरी देखने को आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी निकल कर आ रही है। और इसमें सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा इसके बारे में मैं आपको यहाँ पे आगे बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपकी एज लिमिट क्या रखी गई है इसके बारे में बताऊंगा, इसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो सभी डिटेल्स के बारे में जान लेते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पे जो स्टेप बाय स्टेप यहाँ आपको जो प्रोसेस दिए गए हैं, ठीक है, आपको नोटिफिकेशन के, वो मैं आपको यहाँ पे जो है बता देता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पे जो आपको फर्स्ट पोजीशन देखने को मिलेगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, जो कि मैंने आपको बताया था शुरुआती में कि यहाँ पे जो है डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के पद पर यहाँ पे देखने को आपको मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है जिंदल ग्रुप की तरफ से, ये आपको देखने को यहाँ पे मिलेगी जिंदल स्टेनलेस कंपनी की तरफ से, ठीक है। यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे होंगे कोई भी यहाँ पे एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड ज़्यादा नहीं है। जॉब लोकेशन जो रहेगी वो आपकी हिसार के अंदर जॉब लोकेशन आपको देखने को मिलेगी। अब इसके लिए जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको यहाँ पे जाना जब होगा, ठीक है, फॉर्म भरने के बाद सबमिट करने के बाद वो यहाँ पे तेरह जुलाई को आपको देखने को मिलेगा। इसका जो वेन्यू है वो भी आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा, ठीक है, वेन्यू आपको देखने को यहाँ पे भी मिल जाएगा। इनका जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है वो आपको इनके थ्रू मिलेगी। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे जो है अंश अंशिमा पांडे की तरफ से इनकी जो अपडेट है वो जानकारी आपको देखने को मिलेगी। अगर आपका कोई भी जानकारी लेनी है तो यहाँ से आप मिल सकती है आपके लिए। ये जो वैकेंसी है यहाँ पे देखेंगे आपको एक दिन पहले ही यहाँ पे पोस्ट आउट की गई है। वैकेंसी ओपनिंग यहाँ पे तीस वैकेंसी देखने को आपको मिलेंगी, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन वगैरह पढ़ने को मिल जाएगा सारा का सारा, और आपकी जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो जो आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी आपको देखने को मिलेगी ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के अंदर देखने को आपको मिलेगी, ठीक। अब इसके लिए देखिए यहाँ पे देखिए मोर देन सिक्सटी परसेंट मार्क्स होनी चाहिए, ठीक है, टेंथ ट्वेल्थ और डिप्लोमा के अंदर, ठीक है। अगर आपके लिए रिज्यूम को सबमिट करना है तो इनका रिज्यूम के लिए अपडेट पूरी जानकारी ये दी गई है। यहाँ पे मेल आईडी के थ्रू आप यहाँ पे भेज सकते हैं, ठीक है। वेन्यू मैंने आपको जो बताया कि यहाँ पे जब फॉर्म भर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे जाना होगा और यहाँ पर रोल क्या रहेगा, इंडस्ट्री क्या है, तो यहाँ पे देखेंगे आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है। डिपार्टमेंट क्या देखने को मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट टाइप जो होगा वो फुल टाइम यानी कि परमानेंट वैकेंसी आपको देखने को यहाँ पे मिलेगी, परमानेंट रोल पे ये वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। रोल कैटेगरी आप यहाँ पे भी देख पाएंगे जो कि मैंने आपको शुरू में बता दिया। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे जो है एजुकेशन के बारे में। तो यहाँ पे जो है अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, इलेक्ट्रिकल से कर रखा हो, इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखा हो, टेलीकम्युनिकेशन से कर रखा हो, या फिर आपने इंजीनियरिंग में आपने जो है कर रखा है डिप्लोमा, तो भाई आप इसके लिए डेफिनेटली आवेदन कर सकते हैं, ठीक। अब इसके लिए यहाँ पे की रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, अप्लाई का कैसे प्रोसेस रखा गया है। देखिए अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आप देखिए लॉग इन टू अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने ऑलरेडी भर रखा है तो, तो लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अगर आप न्यू यूजर हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दिखाई देगा रजिस्टर टू अप्लाई, ठीक है, आपको इस पर क्लिक कर देना अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो। एंड गाइज यहाँ पर जो आपको सेकंड पोजीशन देखने को मिलेगी, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे एसोसिएट मैनेजर के पद पर यहाँ पे जो वैकेंसी है वो आपको देखने को मिलेगी, ठीक। अब ये जो वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है ये भी यहाँ पे देखेंगे तो जिंदल स्टेनलेस लिमिटेड कंपनी द्वारा ये वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है। ये बेसिकली जिंदल ग्रुप का ही पार्ट आपको देखने को मिलता है। लेकिन इसके लिए जो लोकेशन निकाली गई है यहाँ पे देखेंगे जाजपुर की लोकेशन है। और यहाँ पे जो आपका जो आपका एलपी रखा गया है, ठीक है, यहाँ पे नौ लाख से लेकर के और यहाँ पे जो है बारह लाख पर एनम तक आपको यहाँ पे देखने को जो है वो मिल जाता है, ठीक है।
लेकिन इसके लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। ये जो वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है चार दिन पहले पोस्ट आउट की गई है, यहाँ पे एक वैकेंसी ही ओपनिंग की गई है, ठीक। अब इसके लिए आपको जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ लेना है, जैसा कि आप यहाँ पे भी देख पाएंगे जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो इसकी बेसिक ना जानकारी आप पढ़ लीजिएगा, जिसमें आपको बताया गया कि आपके पास क्या क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए, अनुभव क्या होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आपको यहाँ पे जो है देखने को भी मिल जाएंगी, तो एक बार यहाँ पे जरूर से चेक कर लेना। यहाँ पे मैं बात करूंगा रोल की, तो यहाँ पे देखिए इंडस्ट्री की, department, employment type, role category क्या रहेगी, एजुकेशन क्या है। तो यहाँ पे जो है ग्रेजुएशन कैंडिडेट जो है वो यहाँ पे देखिए इन्होंने बताया है नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है। यानी कि यहाँ पे नॉट रिक्वायर्ड, आप जो है पात्र नहीं होंगे अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो, ठीक। लेकिन इसके लिए अगर आपने मान लीजिए यहाँ पे जो है बी बी टेक कर रखा है, ठीक है, तो आप इसके लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए यहाँ पे पूरी जानकारी जो बताई गई है वो आप बेसिक इन्फॉर्मेशन के माध्यम से भी पढ़ पाएंगे और समझ पाएंगे। अब यहाँ पे जो आपको थर्ड पोजीशन जो देखने को मिलेगी, ये बेसिकली यहाँ पे आप देखेंगे स्टेट मैनेजर की है एंड यहाँ पे हाउस मैनेजर की है। लेकिन इसके लिए यहाँ पे जो है आपके पास जो एक्सपीरियंस है वो रिक्वायर्ड है, जैसे कि आप देख पाएंगे तीन से लेकर के सात वर्ष के आपका जो एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे होना चाहिए। जॉब लोकेशन जो है वो आपकी न्यू दिल्ली के अंदर देखने को आपको मिलेगी, ठीक है। इसके लिए भी यहाँ पे आपको एक पोजीशन देखने को मिलेगी, दो दिन पहले ये वैकेंसी पोस्ट आउट की गई है। लेकिन इसके लिए आपको कैसे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना होगा ये सभी जानकारी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। यहाँ पे देखेंगे हाउस मैनेजर की रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी एंड इसके लिए आपको इंडस्ट्री के अंदर कैसे काम करना है, कैसे रन करना है, ये भी जानकारी आपको यहाँ पे बताई गई है। तो जैसा कि आप रेस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर देखेंगे तो आपको सारी डिटेल्स वो आपको पता चलेगी कि आपके लिए क्या रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ देखने को मिलेंगी, क्या क्या आपको लाभ यहाँ पे मिलेगा, आपके पास कितना स्किल्स होना चाहिए, इसके बारे में भी यहाँ पे बता रखा है। आपका रोल क्या रहेगा इसमें यहाँ पे तो आप देखेंगे। और सैलरी आपको यहाँ पे बताई गई है, ठीक है। सैलरी यहाँ पे नॉट डिस्क्लोज्ड है, क्योंकि यहाँ पे जब आप नौकरी आपकी लगेगी जब ही डिस्कस करी जाएगी। इंडस्ट्री आपको देखने को मिलेगी, डिपार्टमेंट, एम्प्लॉयमेंट टाइप, ठीक है, ये सभी जानकारी आपको देखने को मिलेगी। इसके लिए अगर आपने एजुकेशन में ग्रेजुएशन कर रखा है एलिजिबल है, अगर आपने डिप्लोमा भी कर रखा है तो भी एलिजिबल है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी एलिजिबल है। कंपनी डिटेल्स आप यहाँ पे देख पाएंगे, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपके लिए कहाँ पे जाना होगा, यहाँ पे आप जैसा कि देख पाएंगे इंटरव्यू के सेक्शन के दौरान आपको यहाँ पे पहुँचना होगा। लोकेशन जो रहेगी वो आपकी न्यू दिल्ली के अंदर रहेगी, ठीक है। अब आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, रजिस्टर्ड एंड अप्लाई का जो बटन दे रखा है इस पर आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपके सामने फॉर्म खुल के ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपना नेम, ईमेल आईडी, एक पासवर्ड को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप आउटसाइड इन इंडिया से हैं तो इस पर टिक करिए, नहीं तो ऐसे ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। करंटली लोकेशन आपकी क्या है, टोटल आपके पास एक्सपीरियंस कितना है, अगर आप Fresher हैं तो इस पर क्लिक कर दीजिए, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो वो भी यहाँ पे दे दीजिएगा।
यहाँ पे जेंडर मेल है फीमेल है उसको सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पे आपको एक रिज्यूम को आपको अटैच करना है, ठीक है। तो यार रिज्यूम को ऐसा अटैच करना जो कि प्रोफेशनल रिज्यूम लगे, ठीक है, एक बढ़िया सा रिज्यूम लगे जिससे कि यार डायरेक्टली इंटरेक्ट जो हो वो एचआर का उसी पर हो, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे आपके यूजी की आपकी डिटेल्स देनी है, यानी ग्रेजुएशन की डिटेल देनी है, पोस्ट ग्रेजुएशन की यहाँ पे डिटेल्स को देनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको सभी डिटेल्स देने के बाद रजिस्टर्ड एंड अप्लाई बटन पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है भाई। तो इस तरह से जो है यार अपने फॉर्म को भर लीजिएगा। उसके बाद बैक आएंगे तो लॉग इन टू अप्लाई पे क्लिक करिए। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड जो आपने बनाया था दोनों यहाँ पे डाल देना, लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना और वहाँ पे आप अपने फॉर्म को आराम से भर पाएंगे, ठीक है, और वहाँ पे भी आप समझ पाएंगे। तो इस तरह से मैंने आपको जो डिटेल बताई है आई होप आपको समझ में आ गई होगी। कोई डाउट हो किसी तरह का तो कमेंट करके भी पूछ लेना, कमेंट में भी आपको रिप्लाई दे दूंगा। यहाँ पे आपका डिटेल पढ़ना चाहते हो तो डिटेल का भी लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कमेंट करके बिल्कुल भी मत भूलना, कमेंट में अपनी योग्यता को डालना जरूर से। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई, चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना।